हेलो दोस्तों गर्भावस्था के दवराण खान पान का बहुत अधीक महत्तर होता है अच्छा और पोसक तत्तों से भरपूर खान पान जहां प्रेगनेंट महला और गर्मेपल रहे सिसु के प्रेग्नेंट महला और गर्मे पल रहे सिसू के लिए बहुत ही नुक्सान दे हो जाता है कुछ खादे-पदार्थ का सेवन करने से तो प्रेग्नेंसी के दौरान गंभीर समस्या होने लगते हैं आज इस वेडियो के माध्यम से आपको ऐसे ही पांच खादे-पदार्थ के ब प्रेग्नेंट महला को प्रेग्नेंसी के दौरान अंडे और नौन वेस का सेवन तो जरूर करना चाहिए क्योंकि इसके सेवन से महला को स्वस्त रखने और प्रेग्नेंसी में आने वाली कम्प्लिकेशन्स को कम करने और गर्मे शिसू के बहतर विकास में वदद मिलते हैं अगर महला कच्चे अंडे और नौन वेस का सेवन करती हैं जो अच्छा से पका हुआ नहीं है तो आपके लिए मुश्किल भरा हो सकता है क्योंकि कच्चे खादे पदार्थ में जो नौन वेस होते हैं उसमें सालमोनेला लिस्टेरिया इकोलाई जैसे हानिकारक बैक्टेरि तो आपको उल्टी दस्त डायरिया जैसी समस्या हो सकती है और इसका सीधासर आपके गर में बल रहे सीशूपर पढ़ेगा दोश्टों उसके बाद एलोबेरा का सेवन स्वास्त को सही रखने के लिए एलोबेरा का सेवन फायदेमंद होता है पर प्रेग्नेंट महला के लि तक की समस्या आपको हो जाएगी दोश्टों आप परिसाने में आ जाएंगे इसलिए एलोबेरा से दूर रहे कच्छे पपीते का सेवन भी प्रेग्नेंशी के दौरा नहीं करना चाहेगे क्योंकि इसमें लेटेक्स की मात्रा होती है जो आपके गर में पल रहे सीशूपर संकूचन भी सुरूब हो जाता है जिसके वज़त से गर्भपात जैसी समस्या होने का खत्रा बढ़ जाता है तो प्रेग्नेट मेला को कच्छे पपीते का सेवन नहीं करना चाहे उसके बाद मचली का सेवन pregnant महला मचली का सेवन जरूर करें पर कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है जिस मचली में मरकरी होती है यानि कि जो समुद्री मचली होती है अगर आप वो खाती है तो आपके गर्मे पल रहें सिसू पर बुरा आफ़ डालती है जिससे आपको गर्म पात, बच मिठे, पानी का मचली आपको खाना चाहिए, उसके बाद बीना धूले हुए फल और सबस्ट, प्रेगनेंट महला को बीना धूले हुए फल का सेबन तो भूल कर भी नहीं करने चाहिए दोस्तों, ऐसा ना हो कि कभी आप अंगूर खरिदने जाए और वहीं से टेस्ट करें कि अगरा प्रेगनेंट हैं, तो कोई भी फल हो, आप उसे अच्छे से धोकर ही खाएं, क्योंकि उस पे हानिकारक केमिकल होते हैं, चाहें किटानू से बचाने के लिए, या उसको पकाने के लिए, और उस पे हानिकारक बैक्टेरिया भी मुझूद होते हैं, तो आपके के से हो, आपका सिस्म कभी भी मुश्किल दोर से नहीं गुज़रे, तो अगर इन पात चीजों का आप ध्यान रखती हैं, पूरे गर्भावस्था के दोरान, तो आने वाले समय में कोई दिकत नहीं होगी, कम्प्लिकेशन्स का खत्रा नहीं होगा दोस्तों, और आपके लि प्लीज बताएं, इस वीडियो को जरूर लाइक करें, सेर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, ठैंक्यों भेरे मचुच।